लगी है, जांच की जाएगी। ग्वालियर से एक बड़ी खबर का रुख करेंगे। रिहायशी इलाके में तेंदुआ एक बार फिर से दिखा है। तेंदुआ दिखने के बाद अब लोगों में दहशत का माहौल बना हुआ है। लोगों ने वन विभाग को इसकी जानकारी दी। तेंदुए की तलाश में वन विभाग जुटा हुआ है। घर में कैद हुए आसपास के लोग, तो देखिए अब लोगों का हाल इस तरह से बेहाल हो चुका है कि लोग अपने घर में ही कैद हो चुके हैं। बाहर निकलने से भी डरने लगे हैं कि कहीं ऐसा नहीं घर से बाहर निकले और तेंदुआ उन पर हमला कर दे। तो घर में कैद हो चुके हैं आसपास के लोग और तेंदुए पर नजर जो है वन विभाग बनाए हुए हैं। हालांकि अभी तक आपको बता दें रेस्क्यू नहीं किया गया है। फिलहाल वन विभाग सतर्क है और एक्टिव भी हो चुका है। तो तेंदुए का डर अब लोगों में देखा जा रहा है। तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। देखिए यहाँ पर तेंदुआ दिखने से दहशत का लोगों में डर का माहौल है। रिहायशी इलाके में एक बार फिर से तेंदुआ दिखा है। ये पहली दफा नहीं जब इस तरह का मामला सामने आया हो, जब तेंदुआ रिहायशी इलाकों में पहुंचा हो। इससे पहले भी आपको बता दें ग्वालियर में कई बार ऐसे मामले सामने आ चुके हैं। इसके बाद भी यहाँ पर ये वन विभाग की बड़ी लापरवाही भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर इससे पहले कई बार ये मामले सामने आ चुके हैं, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पर रिहायशी इलाके में एक बार फिर से तेंदुए की चहलकदमी देखी जाती है। जैसे ही आपको बता दें ये तेंदुआ देखा गया, इसका वीडियो भी सामने आया है और अब वन विभाग भी सतर्क है, सावधान है और लोगों से भी लगातार वन विभाग की ओर से यही अपील की जा रही है कि अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए, क्योंकि तेंदुआ इस समय रिहायशी इलाके में उसका मूवमेंट देखा जा रहा है और ऐसे में यहाँ के लोग भी डरे हुए हैं। तो ये तेंदुए का वीडियो सामने आया है, आप देख सकते हैं तेंदुए की चहलकदमी यहाँ पर देखी जा रही है और जैसे ही इसका वीडियो सामने आता है लोगों को भी यही लोगों से अपील की जा रही है कि घर से बाहर ना निकले, क्योंकि ग्वालियर में इस समय रिहायशी इलाकों में तेंदुए का मूवमेंट देखा जा रहा है। तो ये तस्वीरें आपको बता दी ग्वालियर की, जहां पर वन विभाग भी नजर बनाकर रखे हुए हैं। विनोद भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विनोद, ये वीडियो जो है देखा जा रहा है तेंदुआ नजर आ रहा है, ये वीडियो कब का है और क्या तेंदुए का रेस्क्यू किया जा चुका है?
आ, देखिए ये वीडियो आ, कल का बताया जा रहा है और जैसे ही आ, जिस इलाके में तेंदुआ देखा गया वहां आ, लोगों ने तुरंत ही इस वीडियो के साथ वन विभाग को इसकी शिकायत कराई है और ये कहा है कि इसको जल्दी से पकड़ा जाए। क्योंकि ये पुरानी छावनी इलाके का आ, वीडियो है और पुरानी छावनी जो है वो ग्वालियर के बॉर्डर का इलाका है। कई बार ये भी देखा जाता है कि तेंदुओं की संख्या ग्वालियर में ज्यादा होने की वजह से शहर और शहर के आसपास के इलाकों में वो प्रवेश पहले भी किए हुए हैं, उस तरह के वीडियो भी सामने आ चुके हैं।
हम्म।
ऐसे में इस बार फिर तेंदुओं के आना लोगों को कहीं ना कहीं देखिए दहशत और डर पैदा कर रहा है। आ, लोगों को घर से निकलना मुश्किल हो रहा है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि उस इलाके में क्योंकि बीहड़ का इलाका है, थोड़ा सा पहाड़ी इलाका है, जो मोरम के पहाड़ है, आजकल बारिश की वजह से वहां बड़े बड़े पेड़ और आ, चारा और बड़े बड़े कह सकते हैं घास इकट्ठी हो गई, जिसमें तेंदुआ अगर छिप भी जाएगा तो दिखाई नहीं देगा।
हम्म हम्म
ये डर लोगों को सबसे ज्यादा सता रहा है। वन विभाग के लिए चुनौती अब इस बात की ये हो गई है कि आखिर उसको पकड़े तो कहां से पकड़े, क्योंकि आ, कहां से आया तेंदुआ, कहां से नहीं आया।
हम्म हम्म
अब उसके जो निशान है पैरों के, आ, उसका परीक्षण किया जा रहा है, उसको मिलान किया जा रहा है और उनको फॉलो किया जा रहा है। अभी तक वन विभाग को इसमें कोई सफलता नहीं मिली है। अभी एक ही टीम वन विभाग ने इसके लिए भेजी हुई है। अब अगर नहीं मिलता है तो हो सकता है किसी दूसरे इलाके के सी सी टी वी कैमरे या ग्रामीण में लोगों से चर्चा की जाए, लोगों से पूछा जाए कि तेंदुआ कहीं दिखा तो नहीं दिखा। तो अभी तक तो रेस्क्यू हो नहीं पाया और अमला पूरा अभी जुटा हुआ है।
बिल्कुल, और आप भी नजर बनाकर रखिएगा। शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए। बात करेंगे जगदलपुर की बड़ी खबर की, जहां पर फूड पॉइजनिंग का शिकार हुए हैं छात्र। एकलव्य आवासीय छात्रावास के अड़तीस बच्चे, आपको बता